Hello everyone, this is Rohit Kashyap. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Emile Zola का एक बहुत ही फेमस वर्क है Germinal, उसका पार्ट टू डिस्कस करेंगे। इसका फर्स्ट पार्ट मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं, अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको स्टोरी ठीक से समझनी है तो प्लीज़ आप लोग पहले फर्स्ट पार्ट देखें, उसके बाद आप लोग सेकंड पार्ट देखें। ये बहुत ही बड़ा वर्क है Emile Zola का, तो एक्चुअली मुझे ऐसा लग रहा है ये दो पार्ट में भी नहीं बनेगा, मुझे इसके लिए और भी वीडियोस बनानी पड़ेंगी। तो चलिए हम लास्ट स्टोरी को छोड़ो, जहां हमने छोड़ा था वहां से कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों पार्ट वन का चैप्टर थ्री फर्स्ट पार्ट में कंप्लीट हो चुका है और अब हम डिस्कस करेंगे पार्ट वन का चैप्टर फोर। अब ये सारे मजदूर खदान में नीचे उतरकर काम करने लग जाते हैं। एटीनी को दोस्तों काम करना नहीं आता है तो कैथरीन उसकी हेल्प करती है, उसको काम सिखाने में या काम करने में उसकी हेल्प करती है। लेकिन जो शेवल नाम का मजदूर है वो उनका मजाक उड़ाता है, यानी एटीने का मजाक उड़ाता है। एटीने को शेवल की बात का बिल्कुल भी बुरा नहीं लगता, वो उसे कोई जवाब नहीं देता है। थोड़ी देर बाद दोस्तों लंच हो जाता है। एटीने और कैथरीन दोनों साथ साथ खाना खाते हैं। जब ये दोनों खाना खा रहे होते हैं तो कैथरीन एटीने से पूछती है कि एटीने ने रेलवे की नौकरी क्यों छोड़ दी, तो एटीने उसे जवाब देता है कि उसने शराब के नशे में अपने अधिकारी को पीट दिया था। फिर वहां पर शेवल आ जाता है, तो शेवल दोस्तों कैथरीन को बाय फोर्स किस कर लेता है और कैथरीन भी उससे कुछ नहीं कह पाती, क्योंकि ये जो मजदूर हैं इनकी लाइफ में ये अक्सर चलता रहता है, तो इन लोग को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। अब एटीने उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, कैथरीन की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है और ये पार्ट यहाँ पर खत्म होता है। I am sorry, part one का चैप्टर फाइव अब शुरू होगा, वो पार्ट वन का चैप्टर फोर ओवर हो चुका है। चलिए अब सब लोग खाना खाने के बाद आराम से बैठे हुए हैं, थोड़ा रिलैक्स हो रहे हैं, मतलब थोड़ा आराम कर रहे हैं। तभी मैं ही अपने अधिकारी से कहता है कि जिस तरह हम लोग मेहनत कर रहे हैं उसी तरह हमको मेहनताना भी मिलना चाहिए, मतलब जितनी मेहनत कर रहे हैं उतना पैसा हमको हमारी मेहनत का मिलना चाहिए। लेकिन जो खदान का अधिकारी होता है दोस्तों वो मयू की बात को बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लेता है और वो इंजीनियर से कहता है कि आप इन मजदूरों से कहिए जाएं और अपना काम करें। तो यहाँ पर मजदूरों को बड़ा बुरा लगता है और उनके मन में इन अधिकारियों के खिलाफ एक आंदोलन करने की भावना आने लगती है। ये चैप्टर भी दोस्तों यहाँ पर खत्म हो जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे पार्ट वन का चैप्टर नंबर सिक्स। इस पार्ट में क्या होता है, अब शाम को सारे मजदूर खदान से बाहर आते हैं और एक एडवांटेज नाम के होटल पर जाते हैं। फिर वहां पर एक लंबा चौड़ा अड़तीस साल का आदमी आता है जो उस होटल का मालिक रेसेनियर है। रेसेनियर भी दोस्तों पहले इंजीनियर था, लेकिन उसे निकाल दिया गया, तो फिर उसने अपना व्यापार शुरू कर लिया।
वह होटल का मालिक है रेसेनियर और उसकी पत्नी रेसेनियर की बियर की दुकान चलाती है। तो जो मेहू है वो रेसेनियर से रिक्वेस्ट करता है कि वो एटीने को अपने होटल में रहने दे। तो एटीने को पंद्रह दिन के लिए उस होटल में रहने के लिए कमरा मिल जाता है। इधर एटीने और कैथरीन का अफेयर भी शुरू हो जाता है। तो इस कारण दोस्तों क्या होता है, शेबल और एटीने की दुश्मनी शुरू हो जाती है। लेकिन अब जो एटीने है वो एक क्रांतिकारी नेता के रूप में आगे आ जाता है, मतलब नेता से मतलब मजदूरों का नेता। अब दोस्तों फर्स्ट पार्ट खत्म हो जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे पार्ट टू का चैप्टर वन। इस पार्ट में जोला मालिकों की आरामदायक जिंदगी और मजदूरों की परिश्रम से भरी हुई जिंदगी के बारे में बताते हैं। जिस खदान में दोस्तों, यानी जिस कोयला खदान में ये सारे मजदूर काम करते हैं, उसका मालिक है ग्रेगोर और उसकी बेटी का नाम है सिसिल। यहाँ मालिक की बेटी जो बारह घंटे तक सोती है, मतलब मालिक बिना काम किए अमीर होते जा रहे हैं, आराम करते रहते हैं, लेकिन जो मजदूर हैं वो इतनी मेहनत करने के बाद भी उनको कुछ नहीं मिलता और वो प्रॉपर आराम भी नहीं कर पाते, भरपेट खाना भी नहीं खा पाते। तो इस पार्ट में जोला ने हमको ये बताया है। इस पार्ट में दोस्तों ला मेहुन नाम की एक लेडी है जो कैथरीन की माँ है। वो एक दुकानदार के पास जब सामान लेने जाती है और उसके पास पैसे नहीं होते, तो दुकानदार इन लेडीज़ का, यानी जो ये गरीब मजदूर लेडी होती हैं, इनका किस तरह से शोषण करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर राइटर हमें क्या बताते हैं कि जब उसके पास पैसे नहीं होते सामान खरीदने के लिए, तो उसके बदले में जो दुकानदार होते हैं वो उनसे कहते हैं कि ठीक है, तुम अपनी बेटी को मेरे पास भेजो तो मैं तुम्हें सामान दे दूंगा अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है। आप लोग समझ सकते हैं कि दुकानदार किस प्रकार इन मजदूरों का शोषण करते हैं, यानी जो अमीर लोग होते हैं किस प्रकार इन मजदूरों का शोषण करते हैं, वो इस पार्ट में बताया गया है। तो ये पार्ट यहाँ पर ओवर होता है। अब हम डिस्कस करेंगे पार्ट टू का चैप्टर नंबर थ्री। इस पार्ट में दोस्तों राइटर हमें बताते हैं कि किस तरह से जो लेडी मजदूर होती हैं और अपना परिवार चलाने के लिए उनके पास पैसा नहीं होता, तो वो अपना शरीर बेचने पर मजबूर हो जाती हैं और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि वो शादी से पहले ही माँ बन जाती हैं। मतलब जो पैसे वाले लोग हैं, अमीर लोग हैं, जो इनके मालिक होते हैं, वो इनका किसी भी तरह से शोषण कर सकते हैं। और जब कोई बाहर की टीम इन मजदूरों को जज करने आती है, मतलब सर्वे करने आती है कि ये लोग कैसी ज़िंदगी जीते हैं, किस तरह से इनको रहना पड़ता है, तो जो उनको दिखाया जाता है, जब इन्हें कोई चेक करने आए, सर्वे करने आए कि मजदूर लोग कैसे रहते हैं, जब उनको वो दिखाया जाता है तो वो बिल्कुल ही डिफरेंट दिखाया जाता है। मतलब जो सर्वे करने जो टीम आती है उसको सब कुछ उल्टा दिखाया जाता है, वो इनकी सच्चाई जान ही नहीं पाती। अब दोस्तों ये पार्ट यहाँ खत्म होता है। अब हम डिस्कस करेंगे part two chapter four. I mean to say वो चैप्टर यहाँ ओवर हो गया, चैप्टर नंबर थ्री। अब पार्ट टू का चैप्टर फोर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों इस पार्ट में मैं आपको अब थोड़ा सा पीछे ले चलता हूँ। जब मेहू एटीने को रेसिनियर के होटल में ठहराकर अपने घर वापस आता है तो वो देखता है कि उसके घर में सामान खूब भरा हुआ है, मतलब जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो सब कुछ आ चुकी हैं। तो वो ये सोचता है कि उसकी पत्नी यानी ला मेहू ये सब सामान कैसे लाई, और उसे समझने में ज़्यादा देर भी नहीं लगती कि उसने क्या किया होगा। मतलब मैं आपको साफ शब्दों में बताता हूँ कि यही यहाँ पर राइटर बता रहे हैं कि उस लेडी ने अपना शरीर बेचा है और उससे जो उसको पैसा मिला है वो घर का सामान लेकर आई है। इस पार्ट में एक चीज़ और बताई गई दोस्तों कि जो मजदूर होते हैं, जिस समय शाम को वो नहाते हैं तो उसी समय वो संबंध बनाते हैं और अपने परिवार को आगे बढ़ाते हैं। उस समय बच्चों को ये कड़ी हिदायत दी जाती है कि जब माता-पिता अकेले हों, वो नहा रहे हों, तो उन्हें अकेला छोड़ दें। इन मजदूरों के उस तनावपूर्ण जीवन में बस यही एक समय होता है जिस समय वो लोग तनाव मुक्त होते हैं। और इसी के साथ दोस्तों ये चैप्टर भी यहाँ पर पूरा हो जाता है। तो दोस्तों इस चैप्टर के साथ मुझे वीडियो भी यहाँ पर रोकनी पड़ेगी क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो अब मैं इसका एक पार्ट और बनाऊंगा और मुझे लगता है इसके मुझे एक पार्ट नहीं और कई पार्ट बनाने पड़ेंगे क्योंकि बहुत ही बड़ा वर्क है दोस्तों। मैंने फर्स्ट पार्ट में इसकी सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही और बहुत ही जल्द मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you.